जब भी एक यूजर अपना computer बिल्ट करता है या करने वाला होता है तो वह अपने हर चीज अपने budget range में best चुनने की कोशिश करता है जैसे अच्छा सा motherboard, अच्छा सा processor, अच्छा RAM, अच्छा graphics card और अच्छा monitor और इसके पहले वह इन तमाम चीजों पर बहुत research करता है तब जाकर कहीं वह अपना system बिल्ट करता है लेकिन इन सभी चीजों के बीच वह एक महत्पूर्ट चीज को बिल्कुली भूल जाता है यह यूँ कहें कि यह चीज उसके दिमाख में ही नहीं आती जी हाँ दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ chipset की अब जो कि वह एक नया user होता है इस कारण से उसे इस chipset के बारे में कुछ भी जानकारी नहीं होती है लेकिन वही बात हम ऐसे users की करें जो कि लंबे समय से computer का यूज कर रहे होते हैं उन्हें भी इस chipset का कोई idea नहीं होता हाला कि जो अच्छा इसा बिलकुल नहीं है कि किसी को भी इसका idea नहीं होता है बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिनको इसका अच्छा idea होता है लेकिन ऐसे लोग आप सो बहुत समदीखने को मिलेंगे दोस्तो अब ऐसा होता क्यों है कि जाएतर लोग इस chipset के बारे में नहीं जान दी या उन्हें इसकी जानकारी नहीं होती है दोस्तो इसका एक बड़ा कारण है chipset का बांकी component की तरह उतना popular ना होना जी हां इसका main reason यहीं है क्योंकि बांकी components जो अपने आप में ही काफी popular होत इन सब के बारे में हर एक user जानता है चाहे वो कितना भी नया क्यों नहीं हो लेकिन जब बात आती है chipset की बात दोस्तो अच्छा एक चीज और भी देखने को मिलता है वो यह की पूरा system खरीदने से लेकर set करने तक कोई भी इस chipset की बात नहीं करता चाहे वो दुकांदार हो इस सिस्टम बिल्ट या सेमल करने वाले व्यक्त तो ऐसे में भला नए user इसके बारे में कैसे जान पाएंगे तो मेरे हिसाब से तो यह कुछ चीजें हैं जिनके कारण लोग इस chipset के बारे में नहीं जान आते हैं तो बने रही है इस वीडियो के साथ क्योंकि आज के इस वी दोस्तों चिप से इक इंडेडियेटिट इस स्कूट या ऐसी की होता है जो कि प्रोसेशर के साथ वीडि़िवय करने के लिए के दिजाइन किया जाता है लेकिन इसका काम प्रोसेसर की तरह नहीं होता बॉलकि कॉमप्यूटर के समस्च कनेकटिघ डिवैसे की बीच डेटा-फमार्स करता है यानि आपके पूरे अपूरे कर देटाफ्लो करना होता है CPU से RAM RAM से हार डिस्क इधर से उधर यहां से वहां समझ डेटा को यह चिप सेट ही मैनेज करने का काम करता है यानि चिप सेट के दौरा ही हर एक डेटा की पहचान किया आती है और यहीं से अधिके से शही स्थान पर रूट किया जाता है तो इस प्रकार जो भी communication होता है वो थुरू इस चिप सेट ही होता है तो आप बात समझ कए ही होंगे कि chipset क्या होता है और इसका क्या काम है आगे इसके बारे में हम और भी detail में चानेंगे आपको चीजे और भी clear हो आखिर यह chipset होता कहा है अधिकतों लोग को यह जानकारी नहीं होती है कि यह chipset होता कहा है देखिए आपके motherboard पर बहुत सारे chips होते हैं लेकिन उन सभी में जो सबसे बड़ा chip होता है और एक बड़े heat sink से cover होता है वही आपके motherboard का chipset होता है आपके motherboard का chipset लोग इसलिए भी नहीं पहचान बाते क्योंकि ये एक बड़े heat sink से ढखा होता है chipset motherboard के size और company के हिसाब से अलग-अलग चकाप पर place की जाती है जिखान देने वाली बात दोस्तों यह है कि पुराने motherboard पर chipset नहीं हुआ करते थे वहां पर north bridge और south bridge हुआ करता था लेकिन अभी के modern motherboard पर आपको ये north bridge और south bridge जैसा कुछ भी देखिए को नहीं मिलेगा क्योंकि chipset ने इन्हें replace कर दिया है दोस्तों आखी ये chipset design करने के जरूरत क्यों पड़ी भीया दर असल पहले की motherboard पर जब north bridge और south bridge आया करता था तब इस north bridge से RAM और PCIe के slots direct connect होते थे और बाकि सारी चीज़े south bridge से connect होती थी तो जब भी कोई data RAM से प्रोसेसर जाना होता था तो वे director प्रोसेसर तक ना जाकर पहले नौटर सब़रा फिर प्रोसेसर में उसी प्रकार पीस याईए का भी डेटा पहले नौटर इंग्जि पर फिर प्रोसेसर में अध्रेटा अध्री डेता यानि अब जो भी data transmission होगा, वो direct होगा, जिस कारण से latency भी काफी कम होगई और इस feed भी बढ़ गई ये कौन-कौन सी company बनाती है chipset, चले बात कर लेते हैं इस पे भी जनली chipset को design करने का काम, प्रोसेसर बनाने वाली company ही करती है और computer laptop की processor बनाने का काम दो ही company करती है दोस्तों और यह Intel और AMD Intel अपने processor के साथ work करने के लिए अपना chipset खुद डिजाइन करती और उसी प्रकार का AMD भी अपने processor के साथ work करने के लिए अपना chipset खुद ही तेयार करते हैं इन दोनों के लावा और भी बहुत सी companies हैं जो chipset बनाती हैं जैसे gigabyte, Asrock, MSI, Asus, etc. लेकिन यहां पर हम केवल इन ही दोनों की बात करने वाले हैं Intel processor को support करने वाले motherboard पर आपको Intel के ही chipset देखने को मिलेंगे बहले ही motherboard किसी भी company का हो उसी प्रकार AMD processor को support करने वाले motherboard पर आपको AMD के chipset देखने को मिलेगा लेकिन इस बात कधियान रखें इन दोनों का tie-up और भी दूसरी companies के साथ होता है वैसे में कुछ motherboard पर आपको third party के chipset भी देखने को मिल सकते हैं क्योंकि ऐसा कभी होगा ही नहीं इंटल के साथ Intel chipset और AMD के साथ AMD chipset ही आप इस्तेमाल करें द्यान दीजिए Intel processor supported motherboard पर आपको एक ही chipset देखने को मिलता है वहीं AMD supported कुछ एक या दो जनेरेशन तुराने motherboard पर आपको दो chipset देखने को मिल सकते अब आप सोच रहे होंगे कि क्या chipset का बस इतना ही काम है एक computer system में बस इसका इतना ही रोल होता है तो इसका जवाब है नहीं बिल्कुल भी नहीं क्योंकि इसका main काम तो अभी जाना बाकि है चलिए इसे भी जान लेते हैं देखिए Intel और AMD जब भी अपने जनेरेशन के प्रोसेसर को लांच करती है तो वह उसके साथ के chipset भी लांच करती है जैसे entry level chipset budget range, main stream level chipset mid range and enthusiast level chipset high end range अब यह तीनों क्या है भीया चलिए फटा वर्ट से जान लेते हैं entry level chipset जैसा की नाम से ही पता चल रहा है कि एकदम नार्मल यूजर बनाया गया होता है जिसका काम बहुत ही कम और नॉर्मल अच्छे पाउरपॉइंट प्लेइंग स्टॉंग वाचिंग वीडियो और नेट्स अच्छे एक्स अच्छे में इस्ट्रीम की बात कर लेते हैं इसथर्सरा दक्राइबर्स झोज रहे नीजिएस एक्स्ट्रीम यूजर जिन ना इसटनरू कटटिगरी बड़त ही। द्हान देनेवाली वात है यहां पर धीविद का मतलब मेंस्ट्रीब लेवल की वर्क से है ना कि ए क्स्ट्रीम लेबल की बण तीसरा इंट्यूर्स लेवल चिपसेट तो इंट्यूर्स क्टेगरी यानि एक्स्ट्रीम यूजर जिनका काम बहुत ही हाई लेवल का हो जैसे हेवी एडिटिंग, आडियो वीडियो मिक्सिंग, दूंदिंग, 3D गेविंग, अनिमेशन, 3,5, मॉद्लिंग, वर्क, स्टेशन और सबक्राइक समस्टेटा को मैंड़ करने काम करता है, लेकिन, हम जानेंगे एक एक सिस्टम में क्या रोल आदा करता है , दर असल इंट 554 क BRI यह तैकरते हैं कि आपको सिस्टम में क्या-क्ना यह मिलेंगी, कहसे मिलेंगी कितने ऐममॉंट मीम तो आपको पता होगा कि बहुत साल पहले जब क्भिडिटर आज की तरह उतना नहीं हुआ करता था तिए हर एक परकार की यूजर के लिए एक ही प्रकार का मतरबॉर्ड बॉर्ड होता था जो काफी बड़ा और हला की होता था और साथ यह काफी महता थी तो ऐसे में लोग के पास कोई और बिकल्प नहीं होता था सिवाए इसी को पर्चेस करें के इसलिए जिसे इसकी जरुवत नहीं भी होती थी उसे भी इसे पर ना पड़ता था पहले ही वह यूजर बिगनर ही जोना हो अब क्योंकि एक ही प्रकार का मतरबोर्ट होता था तो इसलिए इसलिए प्रक अपनी कंपनी यूजर को देखते हुए उन्हें कटेग्री यूजर को कवर कर पाय कर था की तो डोनों कंपनी ने अपने अपने आपने जी सिद्ड़ैंट की करते हैं तो जैसा कर आपको पहले बताया है जाचपैक आपको इंटेल सब्सक्राइब करती है वह इसमें इंटेल ने कुछ चार प्रकार के चिप्सेट लाच्ट है 510 जिरो एच वाइज जिरो वी 560 जैड फाइज जिरो इसमें एक इंट्री लेबल वालों के लिए है दूसरे दो मेन इस्ट्रीम वालों के लिए और जो लास्ट है वह उसके अब तोच रहे होंगे कैसा पतक करें कि कौन सा क्या है और किसके लिए इस चीज को पैचाने के लिए कुछ लेटर को आज गूश किया है जैसे हमें बात करते हैं प्राटेन ने भी अपने सबसी लांच किया है वह लेकिन अब्ब्स लांच कर लांच के लिए नहीं देविए सब श्चाहिए लेकले पोई करता है जैसे ए एक बात करते हैं कि कौन से सिपसेट में क्या मिलेगा और कौन सा चिपसेत किसे लिए सही राईगा तो देखे जो आपको कम ही चीज़ों का मिलता है यानि जो भी चीजे दी जाती हो एक limited amount में दी जाती हैं जैसे RAM दे दो slots PCIe का एक slot और चार santa port चार USB port एक ही video port इत्याद अब चीजे सभी चीजे कम ही कम मिलती हैं इसलिए यह motherboard भी काफी चोटा होता है जिसे हम mini ITX या ATX के नाम से भी चांते हैं यदि आप ऐसे यूजर है जिसके एक बड़ा और पावर शिस्टम नई बिल्ट करना है बल्कि आपको एक चोटा कॉंपैक सिस्टम बिल्ट करना है और आप इसके साथ मिलने वाले लिम्टिक चीज़ों संतुष्ट है तो आपको इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है तो बस यह सिस्टम आपके लिए ही पर बात कर लेते हैं में इस्ट्रीम करना च सब्सक्राइब करने के लिए इस सब्सक्राइब करने के लिए इस आपके और सिस्टम की जगत पढते हैं मैं एक एवे शिस्टम एक हैवी शिरक टने करता है थंट में चैसे पॉटसे यह शूब्स पूर्ट चाहिए को लाब और और जसाए सब्सक्राइब काफी शॉबआ भाव और काफी पाफी बड़ ऑर काफी इह आने वाली बात है क कि सबी चीजे में अलग अलग कंपनी के हिसाब कम या जादा हो सकती है तो यह तो अच्छी तीन कडिगरी के चिपसट जिसे अच्छे समझाने की मैं तो पूरी कोशिश करी है और उमीद है कि आपको समझ भी आ गया होगा जब भी एक यूजर सिस्टम आप बिल्ट करते हैं अच्छी है नहीं को जाएगा है कि श्यादे करता हूँ कि तो यह जाएब देखते हैं इसके क्या नुपसान हो सकते हैं लेते हैं कि आपको काम बहुत है और आपको ज्यादा रायम की जरूरत है लेकिन जो मदर बोर्ड आपने लिया है उसमें दो ही स्लॉट है और वह भी पहले से भरे हुए पैसे में आप क्या करेंगे बांकी की रैम कहां और कैसे लगाएंगे भी आपको इसके लिए और करेंगे लेकिन जो मदर बोर्ड आप में चुछ किया उसमें सार्ट अप कमी है तो आप क्या करेंगे इसे बिगर और भी बहुत साही दिक्कते हैं जो आपके सामने आ सकती है यदि आपने बिना सोचे समझें कुछ भी पच्छेस कर लिए तो इसलिए सबसे पहले अपने व सब्सक्राइब कर लेते हैं लेकिन जब भाईश में उन्हें कुछ अप्ग्रेड करना होता है तो वह नहीं कर पाते तो ऐसे में उनके पास से दो यह आप्शन बच्छते हैं या तो वह दूसरा मदर बोर्ड परशेस करें या तो अपने वरकेशां कमरों मार्स करें सभी प सब्सक्राइब के मादें समय जरूर बताएं मिलड़ा हूं अंगली वीडियो में तब तक के लिए नबश्कार